KHARGONE अवैध हथियार को लेकर पुलिस की बड़ी कार्रवाई। दो आरोपियों के कब्जे से 29 अवैध पिस्टल और देशी कट्टे जब्त। आरोपियों में एक नाबालिग भी शामिल। एसपी धनवीर सिंह ने मीडिया को किया खुलासा। अवैध हथियार की कीमत करीब 5,50,000 की है। आरोपी सिगलीकर उपहार सिंह और एक नाबालिग के साथ आरोपियों को किया गिरफ्तार। आरोपी तस्कर हथियार की सप्लाई करने जा रहे थे। आरोपियों को बिलाली के पास धर दबोचा। GOGAWA पुलिस ने की कार्रवाई। चुनाव को लेकर 1 जनवरी से अभी 78 आरोपी से 304 पिस्टल सहित अवैध हथियार खरगोन पुलिस ने किए जब्त। पहली बार अजय सिगलीगर के खिलाफ रासुका की कार्रवाई की है।
देखिए, खरगोन पुलिस के द्वारा अवैध फायरआर्म बनाने वाले जो आरोपी हैं उनके खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई की गई है। ये GOGAWA पुलिस को इनपुट मिला था कि लेट नाइट दो आरोपी हैं जो कि इलीगल आर्म्स की खेप डील करने के लिए जा रहे हैं। उस इन्फॉर्मेशन के आधार पर रेड की गई। रेड में दो आरोपी अरेस्ट हुए हैं। इसमें एक उपकार सिंह करके आरोपी है जो कि फरार चल रहा था लंबे समय से, और उसके साथ में एक माइनर पकड़ा गया है। ये दोनों आरोपियों के पोजीशन से 29 देसी बनी हुई पिस्टल और कट्टे बरामद हुए हैं। ये अभी इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है, इनकी सप्लाई कहाँ होने वाली थी और किस प्रकार से इनका नेक्सस है। इससे पहले भी पूरी साल भर में 2023 में लगभग 304 फायर आर्म जब्त किए गए हैं। इनकी फैक्ट्री और जो हाइड आउट्स हैं उन पर लगातार रेड की गई हैं। इनके इलीगल जो मकान थे उनको डेमोलिश किया गया है। इसके साथ साथ अजय सिंह जो आरोपी पहले लंबी खेप के साथ गिरफ्तार हुआ था, उसके विरुद्ध में एनएससी की कार्रवाई की गई है। और एनएससी की कार्रवाई न केवल राज्य शासन के द्वारा बल्कि माननीय एडवाइजरी बोर्ड के द्वारा भी कंफर्म की गई है। इस प्रकार अवैध हथियारों के जो स्मगलर्स हैं, जो इन प्रकार की गतिविधियों में लिप्त हैं, उनके विरुद्ध हमारा ऑपरेशन शिकंजा लगातार जारी है और अभी तक टोटल 78 आरोपी इस साल गिरफ्तार हुए हैं।
DIGIANA news Nimar report, Khargone. NIMAD की पल पल की खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारा चैनल DIGIANA न्यूज़ निमाड़ को सब्सक्राइब जरूर करें।